हेलो फ्रेंड्स, आज मैं आपको मसाला डोसा का मसाला बनाने की रेसिपी बताऊंगी और ये बहुत ही ज़्यादा इजी रेसिपी होती है। ये आप बहुत ही इजी तरीके से बना सकते हैं। इसमें हमें सामान चाहिए आलू, धनिया, प्याज, थोड़ा सा मिर्ची जैसे भी आप कट करना चाहें, हल्दी, उड़द दाल, छिला हुआ उड़द दाल एंड थोड़ा सा चना दाल, ठीक है। और इसके साथ हमें चाहिए मूंगफली के रोस्ट किए हुए दाने, ठीक है, और थोड़ा सा सॉल्ट चाहिए। अब हम आपको बताएंगे कि कैसे बनाना है। अब हमने ये कढ़ाई रख दी है, इसमें हमने तेल डाल दिया है। अब हम डालेंगे इसमें चना दाल, ठीक है। अब हम इसमें चना दाल डालेंगे और इसको थोड़ी देर रोस्ट होने देंगे, फ्राई होने देंगे, ठीक है। अब इसके बाद हम डालेंगे उड़द दाल इसमें। अब हम इन दोनों को थोड़ी देर फ्राई होने देंगे, थोड़ा भुनने देंगे। अब हम इसमें डालेंगे हमारा कटा हुआ प्याज। याद रखिएगा कि आपको प्याज लंबे में काटना है, बारीक चॉप नहीं करना है, लंबा लंबा काटना है। अब इसको जब तक ब्राउन नहीं हो जाता तब तक हम थोड़ा थोड़ा भूनते रहेंगे। अब देखिए फ्रेंड, हम इसमें मिर्ची डाल देंगे। आप जैसे भी जो उसमें कट करना चाहें वैसे कट कर सकते हैं, ऐसा कुछ। देखिए हमारा ये फ्राई हो गया है। देखिए इसका कलर ब्राउन होने लगा है। ये जो प्याज हमने डाला है इसका कलर अब ब्राउन होने लगा। अब हम इसमें जो मूंगफली के दाने हमने रोस्ट करके लिए थे वो डाल देंगे। अब ये हमारे मिर्ची सब फ्राई हो गया, तो अब ये हल्दी पाउडर हमने डाल दिया है। अब हम इसमें ऐड करेंगे नमक। देखिए अभी हमने जो मैश करके potato रखा हुआ है वो हम इसमें ऐड कर देंगे।
क्योंकि ये हम मसाले डोसे के लिए बना रहे हैं तो मसा dosa ऑलरेडी थोड़ा सा खट्टा होता है, क्योंकि हम लोग उसको चटनी के साथ खाते हैं तो वो थोड़ा खट्टा होता है। अगर आपको चाहिए तो इसमें आमचूर पाउडर भी ऐड कर सकते हैं थोड़ा सा खटास के लिए, या आप नींबू ऐड कर सकते हैं, पर मैं इसमें नहीं ऐड कर रही हूँ क्योंकि ऑलरेडी ही dosa या इडली खट्टा होता है तो ज़्यादा खट्टा नहीं पसंद आता, इसलिए मैं इसमें ऐड नहीं कर रही हूँ। अब इस अब मैं इसमें थोड़ा सा पानी ऐड करूंगी ताकि मेरे सारे इंग्रेडिएंट्स इसमें मिक्स हो जाएं। ये देखिए, ये हमारा मिक्स हो चुका है। अब ये हमारा बनके तैयार हो गया है। तो अब इसमें हम थोड़ा सा हरी धनिया ऐड कर देते हैं। देखिए ये कितना ही देखने में टेस्टी लग रहा है। ये देखिए, ये देखिए कितना ही ज़्यादा प्यारा लग रहा है। और मुझे तो अभी से ही खाने का मन कर रहा है कि कितना जल्दी मैं इडली बनाऊं और या dosa बनाऊं और उसमें मैं खाऊं। ये देखिए मसाला जो बनके तैयार हो गया है। ये देखिए, आपको दिख रहा होगा कितना अच्छा कलर इसका आया है। ये देखिए पूरा कितना ही ज़्यादा। अगर आपको मेरी ये मसाला डोसा की एक के मसाला की रेसिपी पसंद आई हो तो आप मेरे चैनल को लाइक कीजिए, सब्सक्राइब कीजिए और शेयर कीजिए।